Prabhu Yeshu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह और शांति मिले। Bible में लूका सत्रह अध्याय उसके अट्ठाईस वचन, और जैसा Looth ke दिनों में हुआ था कि लोग खाते पीते, लेन देन करते, पेड़ लगाते और घर बनाते थे, परंतु जिस दिन लूत सदोम से निकला उस दिन आग और गंधक आकाश से बरसी और सबको नाश कर दिया। मनुष्य के पुत्र के प्रकट होने के दिन भी ऐसा ही होगा। अब यहाँ पर तीन ऐसे शब्द है या फ्रेजेस है जो नए हैं। एक तो है लूत, दूसरा है सोदोम और तीसरा है मनुष्य का पुत्र। ये क्या चीज है? Prabhu Yishu मसीह ने वचन में अपने चेलों से कहा कि इस संसार पर एक ऐसा समय आने वाला है जो कभी पहले नहीं आया, ना इसके बाद कभी आएगा। उस समय को महाक्लेश कहा गया है और वचन से हमें समझ में आता है कि ये सात वर्ष का क्लेश का समय होगा और उस सात के जो आधे सेकेंड हाफ यानी आखिरी साढ़े तीन वर्ष, ये भयानक महाक्लेश का समय होगा। ऐसी भयानक विपत्तियाँ आएगी जो मनुष्य ने कभी अनुभव नहीं की है, मनुष्य जाति ने अनुभव नहीं की है। कोरोना वायरस तो सिर्फ एक उदाहरण है और वेकअप कॉल है कि संसार जाग जाए, लोग समझ सके कि कैसे परमेश्वर के सामने हम असहाय है और आ, कितने होपलेस है परमेश्वर की सामर्थ्य के सामने, कि एक छोटे वायरस के सामने बड़े-बड़े देश आ, रुक गए, है ना। तो ये सिर्फ एक वेकअप कॉल है, लेकिन महाक्लेश में ऐसा भयानक समय आएगा जो हम सोच नहीं सकते। दूसरा हम पढ़ते हैं मनुष्य का पुत्र। Prabhu Yishu मसीह का एक ये पदवी थी। Prabhu Yishu अपने आप को मनुष्य का पुत्र कहते थे, क्योंकि जब परमेश्वर का पुत्र इस धरती पर आया और मनुष्य के बीच में रहा तो वह अपने आप को मनुष्य का पुत्र कहता था। अब देखिए, Prabhu Yishu मसीह आज से 2020 साल पहले इस संसार में आया। उसने हमारे और इस संसार के पापियों के लिए क्रूस पर अपने प्राण दिए, हमारे पापों का बोझ अपने ऊपर उठाया, हमारी सजा, हमारा दंड, हमारा श्राप अपने ऊपर उठाया। क्यों? क्योंकि परमेश्वर हमसे प्रेम करता है, परमेश्वर आपसे प्रेम करता है, Prabhu Yishu आपसे प्रेम करता है। और उसने हमारे पापों के लिए प्रायश्चित किया, अपना पवित्र लहू बहा दिया ताकि हमारे घिनौने पाप धुल सके। फिर उसने अपने प्राण दे दिए क्रूस पर। वो तीसरे दिन फिर जी उठा, अपने चेलों के साथ चालीस दिन तक रहा और फिर स्वर्ग में उठा लिया गया। और आज वो स्वर्ग में है और उसकी प्रतिज्ञा है कि वो दोबारा आएगा। तो Prabhu Yishu ने कहा कि जब मनुष्य का पुत्र यानी वो खुद जब वापस आएगा तो कैसे दिन होंगे? लूत के समान दिन होंगे। अब Looth ke din क्या थे? आ, मिडल ईस्ट में एक जगह एक स्थान है जो आ, जिस नगर का नाम सोदोम था और सोदोम नगर में लूत करके एक व्यक्ति रहता था। लूत एक धर्मी व्यक्ति था, परमेश्वर पर विश्वास करता था। और सोदोम की जो नगर था और उसके आसपास कुछ नगर थे, टोटल चार नगर थे, सोदोम, गोमोरा, अदमा और ज़ेबोइम। ये बहुत भयानक किस्म के पाप इस नगर में थे, है ना। इनका विशेष जो पाप था वो होमोसेक्सुअलिटी या हिंदी में जैसे कहते हैं समलैंगिकी का पाप था, जहां पे पुरुष पुरुष से संबंध रखते हैं, स्त्री स्त्री से संबंध रखती है, है ना। और Bible बताती है कि परमेश्वर ने सोदोम का नाश किया इस पाप के कारण। इतना भयानक समय था, इतनी मुश्किल थी कि कोई आ, मेहमान भी आता था, कोई पुरुष मेहमान, उसको भी डर रहता था कि सोदोम में उसका बलात्कार ना हो जाए, और ऐसे हमले होते थे। तो हम पढ़ते हैं वचन में उत्पत्ति 19 अध्याय में, परमेश्वर ने आग और गंधक से इन नगरों का विनाश किया। और Prabhu Yishu कहता है कि जैसे लूत का समय था वैसा समय जब होगा तो मनुष्य का पुत्र तब वो आएगा। यानी Prabhu Yishu के आने का समय निकट है, वो न्याय का समय निकट है, वो महाक्लेश का समय निकट है। लेकिन लूत सोदोम से निकला, उसके बाद सोदोम नाश हुआ, है ना। परमेश्वर नहीं चाहता है कि आप इस संसार के साथ नाश हो। लूत के समय हम हमारे चारों ओर देखते हैं, सोदोम का समय चारों ओर देखते हैं, है ना। आज हम पूरे दुनिया में देखते हैं कि ये इस प्रकार के गे प्राइड मार्चेस चलते हैं, होमोसेक्सुअल लोग बहुत ताकतवर हो गए हैं, सेनेट में भी होते हैं बाहर के देशों में, चर्चों में इनकी शादियां हो जाती, ऐसे चर्च जो Bible को नहीं अधिकार मानते हैं, है ना। तो ये इंडिया में भी इनके प्राइड मार्चेस देखते हैं, इनके अधिकारों को अब देखने लगे हैं। और ये सोदोम का समय हमारे चारों ओर है। यूरोप में भी बहुत भयानक स्थिति है। एक बार मैंने अपने बॉस से पूछा अमेरिका में कि आ, कितने लोग होंगे ऐसे होमोसेक्सुअल्स, उसने कहा टेन परसेंट, यानी हर दस व्यक्ति में एक व्यक्ति। ये मेरे बॉस ने कहा, मैं नहीं कह रहा हूं। वो पचहत्तर साल पचहत्तर वर्ष का था तभी, यानी एक अनुभवी व्यक्ति ने, समझदार व्यक्ति ने बात मुझको कही। तो इतना भयानक समय आज है और Prabhu Yishu का आना बहुत करीब है, इस संसार पर न्याय का आना बहुत करीब है। और जैसे लूत को परमेश्वर ने सोदोम के विनाश से पहले निकाल लिया, परमेश्वर आपको भी बचा लेगा।
पहला कुरिन्थियों छह अध्याय में लिखा है, क्या तुम नहीं जानते कि अधर्मी लोग परमेश्वर के राज्य के वारिस ना होंगे? धोखा ना खाओ, ना वैश्यागामी, ना नकली उपासना करने वाले, ना परस्त्रीगामी, ना लुच्चे, ना पुरुषगामी, ना चोर, ना लोभी, ना पियक्कड़, ना गाली देने वाले, ना अंधेर करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस होंगे। क्या आपका नाम यहां पर है? तो आप परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकते। लेकिन एक द्वार है, उस द्वार पर दो शब्द लिखे हैं। जैसे आप मेरी गेट पे आएंगे तो दो शब्द लिखे हैं मेरे नाम के, दीपक और जरीवाला। तो यहां पर दो शब्द लिखे हैं। वो दो शब्द क्या है? वो है पश्चाताप, विश्वास। आपको अपने पापों से पश्चाताप करना है और Prabhu Yishu के उस बलिदान पर, उसके प्रेम पर, उसके उस प्रायश्चित जो उसने आपके लिए किया, उस पर विश्वास करना है, है ना। परमेश्वर अब तक इंतजार इसलिए करता है क्योंकि उसकी इच्छा है कि मनुष्य पश्चाताप करके उसका उद्धार पाए, परमेश्वर की ओर से जो अनंत जीवन का वरदान है उसको पाए, मुक्ति पाए और पाप के दंड से बच जाए, उस आने वाले महाक्लेश से, उस सोदोम पर जो आग और गंधक बरसी, वो भयानक समय जो आने वाले हैं, उससे परमेश्वर आपको बचाना चाहता है। ये कोई डराने की बात नहीं है, ये ऐतिहासिक बात है और ये आप वचन में खुद पढ़कर देख सकते हैं। परमेश्वर मनुष्य से प्रेम करता है, लेकिन वो न्यायी है, वो पवित्र है, वो सही न्याय देगा, लेकिन वो चाहता है कि उसकी दया उसके न्याय पर जयवंत हो। वो चाहता है कि आप पाप का दंड ना पाए, परंतु परमेश्वर के प्रेम के आप रेसिपिएंट्स हो, आप उसके प्रेम के पाने वाले हो, है ना। Prabhu Yishu के क्रूस के बलिदान की ओर देखे, आपको परमेश्वर के प्रेम का प्रगटीकरण प्राप्त होता है। तो प्रार्थना कीजिए, Prabhu Yishu से प्रार्थना करें, सच्चे हृदय से प्रार्थना करें, सच्चे मन से अपने पापों से पश्चाताप कीजिए। परमेश्वर आपको आशीष देगा।